फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी काफी बेसिक क्वेश्चन है। इसमें सिंपली ये पूछा गया है कि एक टिपिकल माइटोटिक सेल डिवीजन की जब हम बात करते हैं यूकैरियोटिक सेल में, तो जो एम फेज है वो किसकी, किस सेल के इमीडिएटली बाद आता है। तो आंसर क्या है जी टू, क्योंकि सीक्वेंस क्या है आपका जी वन, फिर आपकी S phase, G two phase और एम फेज। तो जी टू के इमीडिएटली बाद एम आता है और एम के इमीडिएटली बाद आ जाता है आपका जी वन फेज। तो ऑप्शन जो डी है वो आपका करेक्ट आंसर है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये कहा गया है कि कुछ सिक्रेटरी प्रोटीन है जो सिंथेसाइज्ड हुए हैं आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बाउंडेड राइबोसोम के साथ, तो उनका ट्रांसवर्स जो है या ट्रावर्स जो कहते हैं बेसिकली ट्रांसपोर्टेशन, वो किस तरीके से होगा। तो हमें पहले ही पता है कि दो तरीके के प्रोटीन सिंथेसिस होते हैं, फ्री राइबोसोम में और दूसरा होता है मेम्ब्रेन बाउंडेड राइबोसोम, मतलब कुछ ऐसे राइबोसोम जो आपकी ईआर सरफेस पे बाउंड है। तो जो ईआर सरफेस पे राइबोसोम बाउंड है तो सबसे पहले प्रोटीन आपका ईआर ल्यूमेन में जाता है, जहां पर एनलिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन होगा, प्रोटीन फोल्डिंग होगी, उसके बाद इसको भेज दिया जाता है गोल्गी में और गोल्जी में जाके ये कंप्लीट करता है हमारा एनलिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन, प्रोटीन टैगिंग होती है। फिर इसके बाद इसको वेसिकल्स के माध्यम से जिस भी ऑर्गेनल स्पेसिफिक ये प्रोटीन होगा वहां पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा या भेज दिया जाएगा। तो उस तरीके से जब आप सिक्रेटरी प्रोटीन की बात करते हैं तो उनको ट्रांसफर किया जाता है आपके गोल्गी अपैरेटस के साथ। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा आंसर सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, ये क्वेश्चन जो है ये 2017 में पूछा गया था। अब ये कुछ इस तरीके का क्वेश्चन है जो मल्टीपल सेलेक्टिव क्वेश्चंस जो आते हैं, मतलब आपको एक ही क्वेश्चन के दो स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है, ये इसका क्वेश्चन है। तो इसमें ये पूछा गया है कि जो साइटोकाइनेसिस होती है उसको इनिबिट किया जाता है किसके थ्रू। तो आपका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट है साइटोकैल्सिन डी है, विनब्लास्टिन है आपका, नोकोडाजोल है और आपका कोल्चिसिन है। तो इसका जो आंसर है वो ए एंड सी आपका करेक्ट आंसर है। जब मैं आपको ड्रग बता रही थी ये आपको मिल जाएगा जब मैंने आपको साइटोस्केलेटल बताया था, तो साइटोस्केलेटल में बहुत से ड्रग मैंने आपको बताए थे, तो उसी का ही ये क्वेश्चन है कि जो आपका बिनब्लास्टिन है वो इंटरमीडिएट फिलामेंट से रिलेटेड होता है, जो आपकी साइटोकाइन, क्योंकि क्वेश्चन क्या है इसको जरा ध्यान से समझिए कि ये है साइटोकाइनेसिस, मतलब मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज की बात नहीं हो रही। जब आपकी साइट सेल को अब डिवाइड करना है, ऑर्गेनल्स डिवीजन की बात नहीं हो रही, क्योंकि जब हम एम फेज की बात करते हैं तो एक होता है कैरियोकाइनेसिस और दूसरा होता है साइटोकाइनेसिस। तो पहले कैरियोकाइनेसिस होता है, उसके बाद साइटोकाइनेसिस में सारी चीज़ें आपकी बन चुकी हैं और केवल सेल का डिवीजन होना है। तो ये सेल डिवीजन को वो कौन से ड्रग है जो इनिबिट कर सकते हैं, तो उस ऑप्शन में आपका ऑप्शन जो फर्स्ट है, जो आपका साइटोकैलासिन डी है, नाम से ही पता चल रहा है, और आपका नोकोडाजोल है, ये दोनों इनिबिट करते हैं आपकी बेसिकली साइटोकाइनेसिस को। तो ये भी आप उसका एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये match of the following question है, ये भी आपका काफी बेसिक क्वेश्चन है जो आपका 2017 में पूछा गया था। अब इसमें क्या पूछा गया है कि यहाँ पर कुछ जैसे प्रोटीन है, ऑर्गेनल्स दिया हुआ है या कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप दे दिए हैं, अब हमें उनके फंक्शन से उनकी मैचिंग करानी है। तो देखिए अगर आप पी फिफ्टी थ्री की बात करें तो पी फिफ्टी थ्री बेसिकली क्या करता था, हम एटीएम पाथवे पढ़ रहे थे तब हमने देखा था कि जो पी फिफ्टी थ्री है इफेक्टर मीडिएटर, वो आपका एक्टिवेट हो रहा था, फिर वो पी ट्वेंटी वन को एक्टिवेट कराता था, फिर आपकी सेल एपोप्टोसिस में जाती थी या cell cycle check point arrest होता था। तो यहाँ पर cell cycle check point arrest related तो कोई ऑप्शन है नहीं, ऑप्शन क्या है एपोप्टोसिस, तो बिल्कुल पी फिफ्टी थ्री आपका एपोप्टोसिस क्रिएट कराता है। तो आपका पी का जो है वो सेकंड है। अब पी का सेकंड है तो या तो आपका ये ऑप्शन सही हो सकता है या तो आपका ये ऑप्शन सही हो सकता है। अब आप लाइसोसोम की देख लें तो लाइसोसोम का फंक्शन क्या होता है, ये हाइड्रोलिसिस कराता है पॉलीसेकेराइड्स का, ये बेसिकली हाइड्रोलिसिस ही कराता है, डिग्रेडेशन कराता है। अब यहाँ पे पॉलीसेकेराइड दिया गया है तो क्यू का थर्ड होगा, तो अगेन ये यहाँ पे मैच कर रहा है। फिर आप ट्यूब्यूलिन का अगर देखेंगे तो ट्यूब्यूलिन का बेसिकली क्या फंक्शन है, तो ट्यूब्यूलिन का फंक्शन क्या था, ये जो हमारा क्रोमोसोम सेग्रीगेशन, क्योंकि माइक्रोट्यूब्यूल का जब हम फॉर्मेशन देख रहे थे, स्पिंडल फाइबर का जब हम फॉर्मेशन देख रहे थे, तो हमें पता है कि स्पिंडल फाइबर जो है वो माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं जिनकी बेसिक यूनिट्स जो है ट्यूब्यूलिन होती है या मोनोमर्स, एक छोटी छोटी यूनिट होती है जो आपकी ट्यूब्यूलिन होती है। वहीं पर अगर आप हिस्टोन की बात करेंगे तो डीएनए पैकेजिंग में, तो इस तरीके से ये जो आंसर बनता है वो है आंसर डी। और ये एक्सप्लेनेशन की तो इसमें ज़रूरत ही नहीं, मैंने पहले ही सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी। तो आपका जो ऑप्शन डी होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ज़रा, ये 2017 का ही है, जिसमें ये कहा गया है द जीनोम इज डिप्लॉयड।
At the end of which phase of human mitotic, ठीक है, मतलब माइटोटिक डिवीजन या मियो माइटोसिस की यहाँ पर बात हो रही है। तो ये पूछा गया है कि जब भी हम माइटोसिस सेल साइकिल की बात करते हैं तो वो कौन सी फेज है जहां पर जीनोम जो है वो डिप्लॉइड फेज में होगा। तो जो आपका ऑप्शन बी है, मतलब जी वन और एम फेज, क्योंकि जब भी हम एस फेज की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो जी एस फेज होता है, एस फेज में आपका सिंथेसिस होता है, although number of chromosome same रहेंगे लेकिन जो जेनेटिक मटेरियल है वो आपका डबल होता है। लेकिन जब आप जी वन फेज की बात करें और डिवीजन फेज की बात करें तो ये एक ऐसी फेज होती है जहां पर आपका जो सेल है वो डिप्लॉइड फेज में होता है, ना कि हैप्लॉइड में। तो इसीलिए जो आपका ऑप्शन बी है वो इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा। अब इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं स्पेशली एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन, उनके लिए मैं हमेशा एक चीज़ कहती हूँ कि ये काफ़ी बेसिक क्वेश्चन होते हैं, मतलब इनको सॉल्व करना बहुत आसान होता है अगर आप इन चीज़ों को समझ जाएं। तो इनको सॉल्व करने का तरीका क्या है ना कि जो जो आपको इन्फॉर्मेशन दी हुई है जब भी आप इसे सॉल्व करने बैठे तो उसका थोड़ा सा एक डायग्राम या रफ डायग्राम जो है ड्रॉ करते जाएं, क्योंकि आप एक आपको एक रफ पेज या शीट तो मिलती ही है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक कोई सेल है ए टाइप सेल, जैसे ये कोई कल्चर मीडिया है, यहाँ पर ये कोई सेल है जिसका नाम है सेल ए। ये क्या सिक्रेट कर रही है, ये कुछ मॉलिक्यूल सिक्रेट कर रही है और इस मॉलिक्यूल का नाम रख दिया है X molecule into the culture medium, इसी कल्चर मीडिया में। अब दूसरी कोई सेल है, ये है दूसरी सेल जिसे कह रहे हैं बी सेल, ठीक है, जो आपके सेम कल्चर मीडिया में है और ये रिस्पॉन्ड कर रही है टू द एक्स मॉलिक्यूल। मतलब कहने का ये है कि इस सेल ने सिंथेसाइज करा आपके एक्स मॉलिक्यूल को, लेकिन जो बी सेल है वो इस मॉलिक्यूल के अगेंस्ट रिस्पॉन्स कर रही है। मतलब यहाँ पर रिसेप्टर हैं जो इस बी सेल की सरफेस पे प्रेजेंट है जो इस एक्स मॉलिक्यूल को बाइंड करेंगे। तो पूछा गया है कि इस तरीके की सिग्नलिंग कौन सी सिग्नलिंग होगी, तो क्या ये ऑटोक्राइन सिग्नलिंग होगी? अगर ये ऑटोक्राइन सिग्नलिंग होती तो क्वेश्चन में क्या होता कि ए ने सिंथेसाइज करा एक्स मॉलिक्यूल को और इन्हीं एक्स मॉलिक्यूल ने एक्ट किया ए सेल पर, या ए सेल ने रिस्पॉन्स भी किया अगेंस्ट एक्स मॉलिक्यूल, तो ये होता हमारा ऑटोक्राइन। फिर जक्स्टाक्राइन सिग्नलिंग जो आपकी कॉन्टेक्ट डिपेंडेंट सिग्नलिंग होती है, जिसमें एक आपका क्या होता था, सेल होता था, जिसके ऊपर लाइगेंड प्रेजेंट था और दूसरा सेल था जिसके ऊपर रिसेप्टर प्रेजेंट था। तो क्या ये इस तरीके की सिग्नलिंग है? जी नहीं, ये है आपकी पैराक्राइन सिग्नलिंग और इंट्रा सेल मतलब cell within, within the cell. तो ये जो है, जो पैराक्राइन है, ये बिल्कुल पैराक्राइन सिग्नलिंग है जो लोकल एक ही कल्चर मीडिया में लोकलाइज्ड जो सेल्स रहेंगी तो एक सेल सिंथेसाइज करेगा और दूसरी सेल उसी के अगेंस्ट जो है रिस्पॉन्स को देगी और खुद एक्टिवेट हो जाएगी। तो ये जो आंसर है ये सी आंसर सही होगा और ये जो एग्जाम्पल है या जो एक्सपेरिमेंट है वो जस्टिफाई कर रहा है आपकी पैराक्राइन सिग्नलिंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो एक्टिन फिलामेंट के केस में पूछ रहा है, ये साइटोस्केलेटल से पूछा गया क्वेश्चन है। तो ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन तो ये है कि जो आपका एक्टिन फिलामेंट है स्ट्रक्चरली अगर आप उसको देखें तो उसके दो एंड होते हैं जो आइडेंटिकल नहीं है, मतलब ये कोई एक्टिन फिलामेंट था और इसके दो एंड थे जो हम पढ़े थे, एक माइनस एंड था, एक आपका एक प्लस एंड था, दूसरा आपका माइनस एंड था। तो इस तरीके से ये ऑप्शन एकदम सही है। दूसरा क्या है, जब आप डी नोवो सिंथेसिस की बात करते हैं, एक्टिन पॉलीमराइजेशन इस सिंगल स्टेप प्रोसेस, तो नहीं, ऐसा नहीं है कि ये सिंगल स्टेप प्रोसेस है। जब भी हम पॉलीमराइजेशन की बात कर रहे थे तो सबसे पहले इनिशिएशन हो रहा था जहां पर जी एक्टिन या फिर जी गामा ट्यूब्यूलिन रिंग का फॉर्मेशन हो रहा था, उसके बाद हमारे alpha beta alpha beta alpha beta करके इलोंगेशन हो रहा था। तो ये आपका सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, ये आपका न्यूक्लिएशन, इनी, एलोंगेशन और टर्मिनेशन प्रोसेस है। फिर इसके बाद नेक्स्ट है कि जो आपका पॉइंटेड एंड है of actin filament is fast growing end, तो ये भी आपका गलत है क्योंकि जो आपका पॉइंटेड एंड होता है वो आपका स्लो ग्रोइंग होता है, वहीं पर जो आपका ब्लंट एंड होता है वो आपका फास्ट ग्रोइंग होता है। एक्टिन फॉर्म स्पिंडल फाइबर बिल्कुल गलत है क्योंकि एक्टिन स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन नहीं करते, स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन कर रहे थे हमारे माइक्रोट्यूब्यूल्स। तो इस तरीके से जो ए है स्टेटमेंट फर्स्ट है वो एकदम करेक्ट आंसर है और ये उसके लिए जस्टिफिकेशन है, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये 2019 का क्वेश्चन है। इसमें आपसे सिंथ-, सिंपली पूछा गया है कि डीएनए सिंथेसिस किस फेज में होता है, तो ये तो हमें वैसे भी पता है एस फेज में, क्योंकि जी वन फेज में क्या होता था, जी वन फेज में सेल ग्रोथ करती थी और मेटाबॉलिकली एक्टिव हो रही थी, एस फेज में सिंथेसिस हो रहा था और जी टू फेज में जो ऑर्गेनल्स हैं उनका सिंथेसिस हो रहा है या डुप्लीकेशन हो रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये अगेन आपका match of the following question है जो 2019 में पूछा गया है। इसमें ऑर्गेनल्स हैं और उनका फंक्शन है, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले है आपका लाइसोसोम। तो लाइसोसोम का काम क्या होगा? लाइसोसोम का काम डाइजेशन में होता है। कोई भी फॉरेन एंटीजन होगा, इंट्रासेलुलर डाइजेशन की बात करेंगे तो लाइसोसोम होगा। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फंक्शन क्या होता है? लिपिड सिंथेसिस में होता है। गोल्गी अपैरेटस का काम क्या था? गोल्गी अपैरेटस का काम प्रोटीन टारगेटिंग में था। और न्यूक्लियोलस का काम क्या था? न्यूक्लियोलस का काम जो है वो बेसिकली आपका आरएनए सिंथेसिस में भी, आरआरएनए राइबोसोमल सिंथेसिस में होता है। लेकिन यहाँ पर जो है ना फिफ्थ ऑप्शन एक्चुअली जो है वो रिमूव कर दिया गया है, ठीक है, ये टाइपिंग एरर है। तो उस तरीके से जो ऑप्शन है ऑप्शन ए एकदम सही है, क्योंकि इसका फिफ्थ जो ऑप्शन है वो शायद मैं लिखना भूल गई कि जो भी इसका फिफ्थ ऑप्शन होगा, लेकिन जो ये थर्ड तक है वो हमारा एकदम क्लियर है। तो उससे ही हमारा आंसर निकल आया कि जो हमारा आंसर ए है वो एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो क्वेश्चन है ये 2020 में पूछा गया है। इसमें आपसे सिंपल पूछा गया है जो आपका रेस प्रोटीन है उसके नेचर को हमें आइडेंटिफाई करना है। तो अगर आपको याद हो, मैं जब आपको आरकेटी पढ़ा रही थी रिसेप्टर टायरोसिन काइनेस, तो वहाँ पर मैंने आपको एक टेबल दी हुई थी जिसमें मैंने आपको रेस प्रोटीन, रो प्रोटीन, इन सारे प्रोटीन में कि आपको कंफ्यूजन ना हो कि रेस का क्या फंक्शन है, रेन फैमिली का क्या फंक्शन है, रो फैमिली का क्या फंक्शन है, वो बताया था, ठीक है। तो रेस हमने कब पढ़ा था? जब हम वेसिकुलर ट्रांसपोर्टेशंस के बारे में पढ़ रहे थे तब हमने पढ़ा था। तो जहां पर आपका साइटोस्केलेटन है इस ऑप्शन को तो बिल्कुल रिमूव कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आर एच ओ जो आपका रो फैमिली प्रोटीन है, जी टी पी एस वो काम करता है, ये दोनों ऑप्शन हो गए रिमूव। अब पहला ट्राइमेरिक प्रोटीन होता है या मोनोमेरिक, तो सिंपली है ये मोनोमेरिक प्रोटीन होता है, तो इतने से ही हमें पता चल गया कि ये मोनोमेरिक प्रोटीन है। और ये बेसिकली क्या करता है, ये आपके signal from cell surface to the nucleus, तो उस हिसाब से जो आपका ऑप्शन बी है वो एकदम करेक्ट ऑप्शन है। और अगेन ये उसका एक्सप्लेनेशन है तो आप उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको देखिए, ये 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए आप सारे जो क्वेश्चन है वो देख रहे हैं कि आपको थोड़ी भी इंफॉर्मेशन है किसी भी चीज़ की तो आप इसको इजीली सॉल्व कर लेंगे। तो आपको करना क्या है कि जितना आपको पढ़ाया गया है उसको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि GATE एक ऐसा एग्जामिनेशन है कि आप इसमें बेसिक ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन आते नहीं। तो आप इजीली क्या कर लोगे कि बहुत अच्छी रैंक भी आपकी आ सकती है अगर आपने अच्छे से सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करा, क्योंकि पढ़ना बेसिक है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में पढ़ना नहीं है। तो जितना भी जो टीचर आपको पढ़ा रहा है, जो भी नोट्स दे रहे हैं, तो उनको आप क्या करें, पूरा बहुत अच्छे से याद कर लो, पढ़ लो।
तो स्टेटमेंट है कुछ, हमें आइडेंटिफाई करने हैं कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला क्या है कि जो वायरस है क्या वो कैंसर कॉज कर सकता है, तो ये ऑप्शन एकदम सही है। ऑन्को वायरस, जब हम कैंसर पढ़ रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि बायोलॉजिकल अगर आप कॉजेस की बात करें तो ऑन्को वायरस ऐसे वायरस हैं जो आपका ह्यूमन कैंसर कॉज करा सकते हैं। सेकंड है कि ट्यूमर सप्रेसर जीन जो है क्या वो टर्न ऑफ हो सकते हैं without any change its DNA sequences, तो बिल्कुल, क्योंकि एपिजेनिक चेंज कुछ ऐसे चेंज होते हैं जिसमें आपका डीएनए का सीक्वेंस चेंज नहीं होगा, स्टिल जो आपके ट्यूमर सप्रेसर जीन है वो आपके इनएक्टिव हो सकते हैं। ये भी मैंने आपको उस समय पढ़ाया था। Alteration in miRNA expression level contribute to the development of cancer, बिल्कुल, क्योंकि जो हमारा एमआईआरएनए है उसका काम क्या था कि जो भी आपका अनवांटेड एमआरएनए रहेगा उसके साथ बाइंड करके ये चॉपिंग करा देता है, डिग्रेडेशन कराता है। तो अगर उसमें अल्टरेशंस हो जाए तो कैंसर हो सकता है। तो इस तरीके से आपका पी क्यू आर तीनों के तीनों स्टेटमेंट एकदम करेक्ट स्टेटमेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये ट्वेंटी टू, ट्वेंटी में पूछा गया है। ये अगेन आपका एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आपको एक अजम्पशन या अजर्शन दिया गया है, फिर उसका एक रीजन दिया गया है, तो हमें देखना है क्या वो एक दूसरे के साथ मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन पूछा गया है कि सेल जो है वो यूज करती है कैल्शियम को and not sodium for cell to cell signalling. एकदम सही बात है, क्योंकि सोडियम तब यूज करा जाता है जब हम मेम्ब्रेन पोटेंशियल की बात करते हैं, ठीक है। लेकिन जब हम सेल सिग्नलिंग की बात करते हैं तो हमें पता है जो कैल्शियम है वो सेकेंडरी मैसेंजर मॉलिक्यूल है और ये आपकी सेल सेल सिग्नलिंग में हेल्प करता है। तो ऑप्शन ए तो एकदम सही ऑप्शन है। वहीं पर सेकंड इसका रीजन ये बताया गया है कि in the cytosol the concentration of the sodium is lower than that of calcium. तो सेकंड जो है आपका वो आपका ऑप्शन सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि साइटोसोल में जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सोडियम है is lower than the concentration of calcium. तो कुछ इस तरीके का है, ये सेल सरफेस, ये आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। तो हमें पता है कि जो सोडियम का अगर आप कॉन्सेंट्रेशन कहें और आप कैल्शियम का कॉन्सेंट्रेशन करें, आउटसाइड द सेल ज़्यादा होता है। वहीं पर अगर आप इनसाइड की बात करें तो पोटेशियम का ज़्यादा होता है, प्लस मैग्नीशियम यहाँ पे प्रेजेंट होता है। और जो आपका ईआर होता है तो ईआर के ल्यूमेन में बेसिकली आपके जो कैल्शियम है वो प्रेजेंट होते हैं। जब यहाँ पर कुछ गेट होते हैं आईपी थ्री लाइगेंड गेटेड, जब ये I P three molecule यहाँ पर बाइंड करेगा तब जाके आपके कैल्शियम का इन्फ्लक्स होता है। तो अगर आप नॉर्मली कहें कि क्या कैल्शियम साइटोप्लाज्म में ज़्यादा होता है तो जी नहीं, इसीलिए जो आपका ऑप्शन डी है कि ए स्टेटमेंट एकदम ट्रू है लेकिन जो इसका रीज़न है वो फॉल्स है, तो आपका जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट होगा। और अगेन ये इसके लिए जस्टिफिकेशन है तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसमें पूछा गया है कि जो आपका एनर्जी ट्रांसड्यूसिंग मेम्ब्रेन, मतलब ऐसी कौन सी मेम्ब्रेन है जहां पर कुछ ऐसी रिएक्शंस होती हैं जो एनर्जी जनरेट करती हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ बैक्टीरिया बिल्कुल, क्योंकि जब भी हम ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन की बात करते हैं तो इन केस ऑफ यूकैरियोटिक ये इनर माइटोकॉन्ड्रिया मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है, वहीं पर अगर आप बैक्टीरिया या फिर प्रोकैरियोट्स की बात करें तो ये आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होता है। And the inner membrane of chloroplast में इस तरीके की कोई रिएक्शंस नहीं होती, इसीलिए जो आपका ऑप्शन बी है P and R correct statement है, तो आपका आंसर ऑप्शन बी जो है वो आपका आंसर होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फोर क्वेश्चन। अब इसमें भी आपकी सेल साइकिल से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें सीडीके और साइक्लिन के बारे में कोई बात की जा रही है। तो ऑप्शन क्या है, हमें करेक्ट ऑप्शन में से चूज करने हैं। तो सीडीके जो है वो फॉस्फोराइलेट करते हैं protein in the absence of cyclin, क्या ये ऑप्शन सही है? तो ये ऑप्शन एकदम गलत है, क्योंकि जो साइक्लिन है, जब आपका साइक्लिन सिंथेसाइज होगा, क्योंकि मैंने आपको सेल साइकिल के दौरान बताया था कि जो साइक्लिन है वो आपके सिंथेसिस भी होते हैं प्लस में डिग्रेड भी होते हैं। तो जब आपके साइक्लिन सिंथेसिस होंगे और पर्टिकुलर साइक्लिन यूकैरियोट्स में मैं बता रही हूँ, जब वो सीडीके के साथ बाइंड होंगे तब जाके उनका एक्टिवेशन, और जब वो आपके अनबाउंड होंगे तो उनका डीएक्टिवेशन होता है। तो ये साइक्लिन डिपेंडेंट तो है, तो पी जो आपका ऑप्शन है वो गलत है। तो उतने से ही आपका ऑप्शन निकल आता है कि जो आपका ऑप्शन डी है वो करेक्ट है। लेकिन हम और ऑप्शन देख लेते हैं। सीडीके जो है कैन इनएक्टिवेटेड बाय फॉस्फोराइलेशन, ये वाला आपका ऑप्शन है जो एकदम सही है। वहीं पर degradation of the cyclin is required for the cell cycle progression, ये भी एकदम सही है। And the CDK are not involve in chromosome condensation, तो नहीं, ये भी आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि क्रोमोसोम कंडेंसेशन जो है वो आपकी एम फेज में होता है। तो एम फेज में भी बहुत सारे साइक्लिन और सीडीकेज होते हैं जो आपके क्रोमोसोम को कंडेंस कराने में, बाकी और भी फंक्शन कराने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से जो आपका ऑप्शन डी है वो आपका करेक्ट आंसर है और ये उसके लिए एक्सप्लेनेशन है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये match of the following question है, ये 2020 में पूछा गया था। तो ये भी आपका बहुत बेसिक क्वेश्चन है। जैसे हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो मैटरनल इनहेरिटेंस, ऑल्दो ये डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड भी स्ट्रक्चर है, लेकिन यहाँ पे हमें सबसे एक्यूरेट चीज़ें देखनी है। तो मैटरनल इनहेरिटेंस केवल और केवल आपकी माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, तो इसीलिए हमने उसको ऑप्ट किया। फिर इसके बाद आप क्लोरोप्लास्ट की देखेंगे तो ये आपका एंडोसिम्बायोटिक ओरिजिन को शो करता है। फिर इसके बाद आप देखेंगे न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस आपका डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड है, वहीं पर आप ईआर देखेंगे तो आपका सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड है। तो इस तरीके से जो आपका ऑप्शन सी है, पी का थर्ड एंड क्यू का फोर, आर का सेकंड एंड एस का फर्स्ट, ठीक है। तो जो आपका ऑप्शन सी है वो आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये ईयर 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था और ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था, जिसमें आपके इंट्रासेल्यूलर मैक्रोमोलिक्यूल का लाइसोसोमल डिग्रेडेशन का पूछा गया है कि जब भी सेल के अंदर अब चाहे मैक्रोमोलिक्यूल हो माइक्रोमोलिक्यूल हो, उनका डिग्रेडेशन थ्रू लाइसोसोम कहलाता है ऑटोफेगी, क्योंकि एपोप्टोसिस प्रोग्राम सेल डेथ है। फेगोसाइटोसिस में सेल के बाहर के पार्टिकल को इनगल्फ किया जाता है, पीनोसाइटोसिस में फ्लूइड पार्टिकल्स को इनगल्फ किया जाता है, लेकिन इंट्रासेलुलर जब भी बात होती है तो ये आपका ऑटोफेगी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब इसमें सिंपल पूछा गया है कि कौन सी ऐसी सेल ऑर्गेनल्स है जो आपकी सिंगल मतलब plasma membrane bounded, single membrane bounded organelles इनमें से कौन सा है। तो आपका ऑप्शन ये जो है अगेन आपका मल्टीपल सिलेक्टिव है, तो जैसे आपका गोल्गी है और लाइसोसोम है, ये आपके सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड होते हैं, वहीं पर माइटोकॉन्ड्रिया आपका डबल और न्यूक्लियस भी आपका डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड होता है, ये सिंगल और ये सिंगल है। तो इस तरीके से आपका जो ऑप्शन ए एंड बी है both are correct. Next question देखिए, ये क्वेश्चन ईयर 2022 में पूछा गया है, मैच ऑफ द फॉलोइंग है, काफी बेसिक सा क्वेश्चन है। अब आपको देखना है कि जैसे आपका जो लाइसोसोम है वो क्या करता है, तो डाइजेशन करता है। परऑक्सीसोम क्या करता है, परऑक्सीसोम आपका डिटॉक्सिफिकेशन करता है, बिल्कुल जब मैंने आपको बताया था यहाँ पर कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं जो एच टू ओ टू जो हाइड्रोजन परऑक्साइड है उसको कन्वर्ट करता है। वो एंजाइम क्या था, कैटालेस था, जो आपका वाटर और ऑक्सीजन बनाता था। ग्लाइऑक्सीसोम का भी हमें पता है कि ये कन्वर्जन करता है fatty acid to sugar molecule, और साइटोस्केलेटल बेसिकली मूवमेंट्स के लिए होता है। तो इस तरीके से फर्स्ट टू थर्ड, तो आपका जो पहला ही ऑप्शन है वो एकदम करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन 2022 में इसको पूछा गया था, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि यूबीक्यूटिनाइलेशन जो है उसमें कौन-कौन से आपके एंजाइम या प्रोटीन इन्वॉल्व होते हैं। तो E one, E two and E three both, क्योंकि जो आपका ई वन होता है वो क्या करता है, एक्टिवेट करता है यूबीक्यूटिन को और ट्रांसफर करता है to the E two enzyme, और ये जो ई टू है जो आपका लाइगेज होता है ई थ्री लाइगेज, वहाँ पर आपके टारगेट प्रोटीन को ट्रांसफर करता है। तो तीनों के तीनों जो हैं आपके प्रोटीन्स वो इन्वॉल्व होते हैं आपके यूबीक्यूटिनाइलेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है ये बेसिकली ट्रैफिकिंग से रिलेटेड है, जिसमें बताया गया है कि जो पहला हमें जो है वो करेक्ट ऑप्शंस इसमें देखना है। तो पहला ऑप्शन क्या है, जो आपका डायामिन है वो बाइंड करता है जीटीपी से और इन्वॉल्व है in vesicular budding. And second जो है वो आपसे पूछा गया है कि जो आपका डायनामिन है वो इन्वॉल्व है साइटोस्केलेटल रीमॉडलिंग से। तो ये तो हमारा गलत है, क्योंकि जब हम, मैं आपको एंडोसाइटोसिस बता रही थी, क्लेथरिन मीडिएटेड एंडोसाइटोसिस बता रही थी, तो वहां पर ये जो प्रोटीन है ये वेसिकल्स को पिंक शॉप कर रहा था। तो इस तरीके से जो ऑप्शन ए है वो एकदम करेक्ट है। एंड थर्ड ऑप्शन डायनिन के बारे में है कि ये एक जीटीपी बाइंडिंग प्रोटीन है और ये क्या करता है, मूवमेंट्स कराता है of the organelle along to the microtubule. And second, क्या ये जीटीपी बाउंडेड है, तो ये जो है ये हमारा होता है एटीपी बाउंडेड, ना कि जीटीपी बाउंडेड। तो इस तरीके से जो ऑप्शन ए है और जो आपका ऑप्शन सी है वो एकदम करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ईयर 2023 का क्वेश्चन है, बहुत लेटेस्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में कुछ नहीं पूछा गया है। ये देखिए यहाँ पे क्या, जब मैं आपको जीपीसीआर पढ़ा रही थी तब मैंने आपको एक टेबल दी थी कि लाइगेंड था और वो कौन-कौन से लाइगेंड हैं जो आपके जी प्रोटीन से बाइंड करेंगे और किस तरीके के पाथवे को कर रहे थे एक्टिवेट। तो वहां पर एक लाइगेंड था एसिटाइल कोलिन। तो अगर आपको ये बस पता था कि एसिटाइल कोलिन बिल्कुल बाइंड करता है जीपीसीआर से, क्वेश्चन क्या है, acetylcholine released by parasympathetic nerve has which one of the following function is heart pacemaker cell. ठीक है, अब ऑप्शन जो है वो आपसे कह रहा है कि ये जो एसिटाइल कोलिन है ये बाइंड करेगा जीपीसीआर से और एक्टिवेट करेगा G protein to slow the heart rate. Second क्या कह रहा है, ये स्टिमुलेट करेगा gamma activated ion channel coupled receptor को। तो आपको लाइगेंड ही अगर पता था तो वहीं से आप देख लेते कि जो आपका ऑप्शन फर्स्ट है वो करेक्ट है, क्योंकि एसिटाइल क्लोरिन जीपीसीआर से बाइंड करता है, आयन चैनल से बाइंड नहीं करता। और जीपीसीआर बाइंड करेगा आपके एसिटाइल कोलिन बाइंड करेगा और ये इनहिबिट करेगा जी प्रोटीन को।
To slow down the heart rate. And next जो है दैट इज क्या है कि जो आपका गामा रहेगा वो again ion channel coupled receptor की बात हो गई। तो जब भी अगर कंफ्यूजन भी था तो ए और सी में ही होना चाहिए, बाकी आयन चैनल के साथ तो बाइंड नहीं करता है। तो ये दोनों ऑप्शन तो पहले ही एलिमिनेट हो गए। फर्स्ट ऑप्शन में क्या था कि ये बाइंड करेगा जीपीसीआर से और एक्टिवेट करेगा जी प्रोटीन को और स्लो कर देगा हार्ट रेट को। वहीं पर ये बाइंड करेगा आपके जीपीसीआर और इनहिबिट करेगा, तो नहीं, ये इनहिबिट नहीं करता है, ये करता है एक्टिवेट। और ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी भी थे, खैर बी भी आपका डी के कॉन्ट्राडिक्टरी था, लेकिन ऑप्शन जो आपका ए है वो आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें तो सीधा ही पूछा गया है कि भाई प्रोटियोलाइटिक अगर आप डिग्रेडेशन की बात करें, स्पेशली प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन की, तो वो कौन सा ऐसा प्रोटीन है जो इन्वॉल्व होगा। तो यूबीक्यूटिन सही आंसर है, क्योंकि इंटीग्रिन हमें पता है, पेप्टाइडेज हमें पता है, कॉलरेटिकुलिन हमें पता है, तो यूबीक्यूटिन जो है वो प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन में होता है। तो आप देखिए कि ये ईयर 2023 का क्वेश्चन है, लेकिन कितना बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है। तो GATE में इसी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, आपको बस थोड़ा सा ज़रूरत है ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन करने की, डेप्थ में नहीं जाना है। बेसिक जितना ज़्यादा आप पढ़ पाए, जितना इन्फॉर्मेशन आप पढ़ पाए उसको पढ़ लीजिए, बहुत अच्छे मार्क्स से जो है वो क्वालिफाई हो जाता है। तो इस तरीके से हमने क्या किया कि ईयर 2010 से लेके 23 तक जितने क्वेश्चंस थे GATE BT के वो हमने सॉल्व कर लिए।
नॉलेज का दामन छूना हुआ आसान, फिर चाहे हो लेक्चरशिप या पीएचडी का अरमान।
हमारे पास है आपके हर एक मुश्किल का समाधान, हम पूरा करवाएंगे आपका हर वो अरमान।
Vedemy लेकर आया है detail course for CSIR 2024 examination। मिलेगा यहां आपको सब कुछ।
न्यू पैटर्न के lectures, one to one doubt clearing session, PDF notes और भी बहुत कुछ।
Vedemy, क्योंकि हर सपना हमारा है अपना। Enroll now and visit Vedemy website and download the app from Play Store.
Use करिए code VED20 for getting the 20% discount. Vedemy, educating you.
Vedemy, educating India.